Bollywood industry में आए दिन सेलिब्रिटीज़ की फिल्मी लाइफस्टाइल की बात होती है। फिल्मों को लेकर लगातार खबरें बनी हुई हैं। यहाँ पर हम आप सभी के बीच बात करने वाले हैं आज कभी अपनी खूबसूरती, मासूमियत, अपनी ज़बरदस्त एक्टिंग से रातों रात स्टार बनी फिल्म इंडस्ट्री की उस एक्ट्रेस के बारे में जो आज भी लोगों के दिलों में जिंदा है, जिनकी यादें आज भी उनकी याद दिलाती है, लोगों को रुलाती है। हम बात कर रहे हैं 90s के दौर की सबसे बड़ी सुपर हिट हीरोइन रहने वाली divya bharti के बारे में। divya bharti एक ऐसा नाम है जो लोगों की जुबान से कभी भी नहीं मिट सकता। वो नाम जो फिल्म इंडस्ट्री के लिए हमेशा बड़ा नाम रहेगा। दिव्या बहुत छोटी उम्र में बॉलीवुड में रातों रात स्टार बनने में कामयाब हुई थी। फिल्म विश्व आत्मा में अपने सॉन्ग सात समुंदर पार में तेरे पीछे पीछे आ गई के जरिए काफ़ी ज़्यादा मशहूर हुई दिव्या को उस फिल्म के हिट होने के बाद एक बार में 10 फिल्मों के ऑफर मिले थे। 3-4 फिल्में ही उनकी रिलीज हो पाई थी कि एक ऐसा हादसा हुआ कि उन्होंने हमेशा के लिए फिल्म इंडस्ट्री को अलविदा कहा। सबसे वो दूर चली गई, इतनी दूर कि उनसे मिलना नामुमकिन था। लेकिन divya bharti की यादें आज भी लोगों को उनके आखिरी दिन की याद दिलाती है। आखिरी कुछ घंटे जिसे लेकर कहा जाता है कि दिव्या बहुत खुश थी। आखिरी कुछ घंटे में divya bharti बहुत खुश थी। उसके पीछे का कारण divya bharti की एनिवर्सरी मानी जाती है। साथ साथ में divya bharti का वो फैसला माना जाता है जो कि लेकर वो बहुत खुश थी। दरअसल आखिरी दिन कुछ घंटे पहले तक, निधन के कुछ घंटे पहले तक वो बहुत खुश थी, क्योंकि उन्होंने मुंबई में ही 4 BHK वाला एक फ्लैट खरीदा था और इसी की खुशी में वो फिल्म इंडस्ट्री की फेमस डिज़ाइनर नीता लुल्ला और उनके हस्बैंड और अपनी फ्रेंड के साथ पार्टी कर रही थी। 10 बज रहा था, अपनी सर्वेंट के साथ भी वही थी, घर की मेड के साथ थी, बालकनी में खड़े होकर उनसे बातें कर रही थी। तभी पैर फिसला और जिंदगी हाथ से छूट गई। divya bharti का वो आखिरी समय जिन्होंने देखा था, उनकी आंखों में आज भी उन्हें लेकर आंसू ही होते हैं। next9news room से तृप्ति की रिपोर्ट।